किस किस चीज पर जश्न मनाया जाए? असम को दो फाड़, दो टुकड़ों में बांटने वाली खूंखार पॉलिसी, NRC के चपेट में राज्य के 19 लाख लोगों के नाम आने का, कश्मीर में कंप्लीट ब्लैकआउट के एक महीने से ज्यादा समय होने का, वहां के नागरिकों, पत्रकारों की आवाज को पूरी तरह से कैद में रखने के षड्यंत्र का, या देश की राजधानी दिल्ली में साहिल नाम के हिंदू लड़के को मुस्लिम समझकर भीड़ द्वारा मारे जाने का, या फिर हमारे दौर की सबसे बड़ी, जी हां, उम्र और कद दोनों में सबसे बड़ी पब्लिक इंटेलेक्चुअल इतिहासकार रोमिला थापर को जेएनयू प्रशासन द्वारा सीवी पेश करने का तुगलकी फरमान जारी करने का, किस किस चीज का जश्न मनाएं हम? लोकतंत्र की धज्जियों को उड़ाने के इस जश्न भरे माहौल में आप सबका Newsclick के कार्यक्रम खोज खबर में स्वागत है। मीडिया को तकरीबन पूरी तरह से अपने गिरफ्त में करने के बावजूद कभी-कभार कुछ खबरें बाहर आ ही जाती हैं, जिससे सरकार की पोल पट्टी खुलती है या थोड़ी बहुत परेशानी होती है। और सरकार तो फिर सरकार है, वह तो सबक सिखाने पर उतर ही आती है। इस धमकी ब्रिगेड शासन में तो उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, उनका कोई सानी नहीं, उनका कोई मुकाबला नहीं है। मामला उत्तर प्रदेश के Mirzapur के सियूर के एक प्राथमिक स्कूल के Mid-day Meal में बच्चों को रोटी और नमक परोसे जाने का था। वहां पत्रकार Pawan Jaiswal ने इस मामले पर रिपोर्ट की। जो रिपोर्ट है वह बहुत मार्मिक है। उसमें दिखाया गया है कि किस तरह से बच्चों को बैठाकर सिर्फ रोटी और नमक दी जा रही है। यह स्कूल और प्रशासन की घनघोर लापरवाही का पर्दाफाश करने वाला छोटा सा वीडियो है, एक छोटी सी खबर है। हालांकि इस छोटी सी खबर की वजह से योगी सरकार की खूब किरकिरी हुई। ये भला योगी सरकार कैसे बर्दाश्त कर पाती? वह तुरंत हरकत में आई और इसकी रिपोर्टिंग करने वाले पत्रकार Pawan Jaiswal पर धारा 120, 186, 193 और 420 पर मुकदमा दर्ज किया। यानी सरकार का मानना है कि Pawan Jaiswal ने Primary School के सच को उजागर करके सरकारी काम में बाधा पहुंचाई, साझा साजिश की और फर्जीवाड़ा किया। प्रशासन का आरोप है कि पत्रकार ने वीडियो क्यों लिया, वह तो फोटो खींच चुका था और वह तो प्रिंट का रिपोर्टर था।
इसे ही कहते हैं शूटिंग द मैसेंजर, खबर देने वाले को निपटा देना। तसल्ली की बात हमारे लिए यह है कि सरकार के इस कदम का जमकर विरोध हुआ। दिल्ली में भी विरोध हुआ। Editors Guild, Press Association, DUJ, Punjab Press Club, Lucknow के पत्रकारों सबने योगी सरकार से सीधे-सीधे कहा कि इस तरह की कार्रवाई वह नहीं कर सकते। इसकी आलोचना की गई और यह मांग की गई कि तुरंत पत्रकार के खिलाफ तमाम मामले अविलंब तुरंत हटाए जाएं। उधर प्राथमिक विद्यालय की जो कुक हैं, जो रसोइयां हैं, उन्होंने बहुत साहसिक काम किया। उनसे जब पत्रकारों ने पूछा कि जो पूरा मामला है यह क्यों हुआ, इसके दोषी कौन हैं, तो वह महिला कैमरे पर बोलती हैं कि पत्रकार ने सही काम किया, इससे पहले भी वह चावल और नमक बच्चों को खिला चुकी थी। उन्होंने साफ कहा कि यह प्रशासन की गलती है।
रुकमणी देवी।
जी, ये बताइए कि उस दिन जो नमक रोटी खिलाया गया था, ये सही मानते हैं गलत था?
एकदम सही है, हम खिलाला दू ठे दाई है जा।
हाँ।
ममता, रुकमणी देवी।
हम्म।
हम लोग बनाना, हम लोग खियाना, जो है जो है दस बज गए।
हम्म, फिर?
हाँ, दस बजे तब यही ना, तब वह फोटो खींचना, वह खाना हम खियाओ कर जाए।
फिर? हम्म।
मुरारी सर जी ठाड़ हो, आपके नहीं रोक के रोक के नहीं चाहता ला, नहीं रोकला तो हम खियाओ लगली।
हम्म। हम्म। अच्छा, तो पत्रकार की गलती है इसमें?
तब नहीं, नहीं, कोई गलती नहीं, मुरारी सर का गलती है।
कोई गलती नहीं है।
तू देबा तब तो हम बनाई, तू देबा न करबा तो हम बनाई कहाँ से।
हम्म। तो इससे पहले भी ऐसी ही स्थिति थी कि
एक बार न-, नमक या चावल खियाता, फिर ओकरे अंदर वह नमक रोटी दूध में कोतहाई केरा में नहीं, एकदम कोतहाई रहला।
हम्म। सामान आपको नहीं मिलता था समय पे? कोताही था।
लइकन का दूध में केरा में हर किस्म में कोतहाई।
सवाल है, इस छोटी से वीडियो पर जिस तरह से योगी सरकार ने काम किया, उससे एक बात तो साफ है कि उसका जो तानाशाही भरा रवैया है वह लगातार बढ़ता जा रहा है। और ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि यह पहली घटना नहीं है। कुछ समय पहले पांच पत्रकारों पर नोएडा पुलिस ने गैंगस्टर एक्ट लगाकर गिरफ्तार किया था, क्योंकि उन्होंने योगी से जुड़ी एक ऐसी खबर दिखाई थी जिसमें एक महिला ने बाकायदा पत्रकारों के सामने अपनी आत्मकथा, आत्मव्यथा सुनाई थी। इस खबर को आगे बढ़ाने और इस खबर पर जिन्होंने ट्वीट किया था, युवा और जुझारू पत्रकार प्रशांत कनौजिया को भी गिरफ्तार किया गया, उनके खिलाफ कई मामला बनाया गया। हालांकि बाद में सुप्रीम कोर्ट से उन्हें राहत मिली। इसी तरह से पत्रकार असद रिजवी ने जब मुहर्रम पर लखनऊ पुलिस द्वारा जो बंदिशें लगाई जा रही हैं इस पर रिपोर्ट किया तो उन्हें भी डराया धमकाया गया। ये जो दौर है, जो बची कुचे पत्रकार हैं, जो थोड़ी बहुत रिपोर्टिंग कर पा रहे हैं, हम पाते हैं कि उन्हें भी जिस तरह से चाहे वो योगी सरकार हो या बाकी सरकारें, डरा धमका रही हैं और यह बता रही हैं कि आपको सरकार के पक्ष में ही रिपोर्टिंग करनी होगी, अगर आप नहीं करेंगे तो कोई भी मामला आप पर लगाया जा सकता है। कश्मीर में पत्रकारों के साथ जो सुलूक हो रहा है उसकी खबरें धीरे-धीरे हमारे सामने आ रही हैं। हालांकि मुख्य धारा के अखबारों, टीवी चैनल, इनमें पूरा का पूरा ब्लैकआउट है। वहाँ रिपोर्टिंग करनी कितनी मुश्किल है, इसका सहज अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि जो लोग रिपोर्टिंग करने गए वहाँ पर, उन्हें किस तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ा, उनके किस तरह से कैमरे तोड़े गए या जो उन्होंने फुटेज लिया उसे डिलीट करवाया गया। ये तमाम चीज़ें धीरे-धीरे ही सही लेकिन हमारे सामने आ रही हैं। अभी पिछले दिनों कश्मीर के एक जो पत्रकार हैं Gowhar Geelani, जिनके पास सारे कागजात थे, उन्हें जर्मनी जाने से रोक दिया गया। बिना कोई वजह बताए दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर उन्हें रोक दिया गया। शायद डर इस बात का था कि वह विदेश जाकर कश्मीर की हकीकत अगर बयान करेंगे तो भारत सरकार के लिए मुश्किल हो पाएगी। इसी बीच कश्मीर प्रेस क्लब ने घाटी में जो अभूतपूर्व कम्युनिकेशन ब्लॉकेज है, जी हाँ, अभूतपूर्व कम्युनिकेशन ब्लॉकेज, उसके खिलाफ आवाज उठाई है। कश्मीर प्रेस क्लब ने एक बयान जारी करके कहा है कि वहां वरिष्ठ पत्रकारों को सरकारी अमला बेइंतहा परेशान कर रहा है। उनसे उनके जो सरकारी आवास सरकार ने आवंटित किए थे वे खाली कराए जा रहे हैं, रातों रात उन पर प्रेशर बनाया जा रहा है। और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि ये लोग सरकार की जो लाइन है, जो एडमिनिस्ट्रेशन की लाइन है कि सब कुछ नॉर्मल है, सब कुछ ठीक है, कश्मीरी खुश हैं, इस लाइन के साथ चलने को तैयार नहीं हैं। हालांकि सिर्फ चार और चार पेजेस के अखबार निकल रहे हैं, अखबार निकलना वहाँ बहुत मुश्किल है। इन सब पर कश्मीरी प्रेस क्लब ने आ, मांग उठाई है। जो बयान जारी किया है उसमें ख़ास तौर से तीन पत्रकारों का जिक्र है, एजाज़ हुसैन, फैयाज़ बुखारी और नज़ीर मसूदी। इन लोगों से सरकार ने, वहाँ का जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसने तुरंत जो उनको आवंटित सरकारी घर है वह खाली करने को कहा गया है। यह सीधे-सीधे पत्रकारों के अधिकारों पर हमला है। यह सीधे-सीधे ये दबाव बनाने की कोशिश है कि अगर आप हमारी लाइन नहीं मानेंगे, अगर आप हमारे हिसाब से रिपोर्टिंग नहीं करेंगे तो हम आपको पत्रकारिता नहीं करने देंगे। सवाल है ऐसे में पत्रकार क्या करे? ये जो पूरे हालात बन रहे हैं, यह सिर्फ कश्मीर तक नहीं, सिर्फ नॉर्थ ईस्ट तक नहीं, पूरे देश में जो फैल रहा है अघोषित इमरजेंसी का दौर, इसमें हम और आप कैसे सच के साथ खड़े हों बतौर पत्रकार, हम कैसे ये जो कॉन्फ्लिक्ट कंडीशन है इसमें रिपोर्टिंग करें। इस बारे में हमने बात की Northest की एक अहम पत्रकार टेरिसा रहमान से, जिनकी हाल में एक बहुत ज़रूरी किताब आई है, Bullet Proof. यह किताब बेहद ज़रूरी है और इसे गंभीरता से पढ़ा जाना और भी ज़रूरी है, ख़ास तौर से पत्रकारों के लिए, पढ़ने लिखने वालों के लिए, देश में जमहूरियत या डेमोक्रेसी में विश्वास रखने वालों के लिए। यहाँ पर उन्होंने बहुत ही दिलचस्प ढंग से हमें बताया कि किस तरह से जो कॉन्फ्लिक्ट रिपोर्टिंग है, ख़ास तौर से इन इलाकों में, वह कितना जोखिम भरा है। यहाँ पर पत्रकारों को जो ऑफिशियल ट्रेनिंग मिलनी चाहिए, जिस तरह से वह युद्ध जैसी स्थितियों में यहाँ रिपोर्ट करते हैं, लगातार बम फूट रहे हैं, उधर से पुलिस की तरफ से फायरिंग है, इधर से बाकी जो अलगाववादी ता-, ताकतें हैं उनके द्वारा फायरिंग है। इसके बीच जो खबर निकालना और पत्रकार का जिंदा रहना, महिला पत्रकार के साथ जो जोखिम है, इन सब पर विस्तार से टेरेसा बात करती हैं। आइए सुनते हैं।
इतने मारे गए, इतना पकड़ा गया, those kind of things are very masculine. लेकिन उस, उस उन स्टोरीज के पीछे जो स्टोरीज है, औरतों के स्टोरीज, द महिलाएं, बच्चे, how they are affected by conflict.
हम्म।
और मैं खुद एक journalist, how am I affected by this conflict? तो I think basically this is a story of a journalist. So I think ये जो जर्नलिज्म स्कूल्स है, मीडिया स्कूल्स में this conflict reporting should be made an important component कि आप अगर ऐसी सिचुएशन में हो, यू नो, आप किस तरह के प्रिकॉशंस ले सकते हैं और लेना चाहिए।
हम्म, हम्म।
And not just physical safety, ये जो mental trauma, that is something जो दिखाई नहीं देती है। साइकोलॉजिकली आपको कैसे इफेक्ट करता है कॉन्फ्लिक्ट, वो वो चीज़, एक डेड बॉडी, एक वायलेंट सीन देख के आपको आपके अंदर कैसा एक वो रह जाएगा, आप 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 इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं।
अ, आपके लिए NRC as a journalist, as a women journalist, as a citizen of Assam क्या है?
सी, uh, हम हम सब चाहते हैं कि एक फ्री एंड फेयर NRC हो, but NRC should not turn into a humanitarian crisis. किसी के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए, सबको समान uh, वो एंड, uh, मतलब uh, हम we believe in the constitution of India, तो संविधान में जो लिखा है उस हिसाब उसको मद्देनज़र रखते हुए सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए to fight their case. But I think अभी जो कंफ्यूजन चल रहा है, नोबडी नोज क्या होने वाला है आगे, नोबडी can tell.
क्योंकि हमें Detention centre की तो फोटो मिल रही हैं कि ये सबसे बड़ा डिटेंशन सेंटर बन रहा है, भारत में इतना बड़ा डिटेंशन सेंटर नहीं, कोई कह रहा है कि एशिया का सबसे बड़ा डिटेंशन सेंटर है।
हाँ,
तो यानी एक हमने मान लिया है कि आबादी के एक बड़े हिस्से को हम डिटेंशन सेंटर में रखेंगे, उनसे बुनियादी सुविधाएं छीन लेंगे। और इसके साथ ही जुड़ा हुआ है सिटीजनशिप अमेंडमेंट का जो प्रस्ताव है, जिसमें आप ये मान के चल रहे हैं कि बाहर से आने वाले हिंदू तो तुरंत भारतीय नागरिक हो जाएंगे, लेकिन जो मुसलमान बाहर से आएंगे वो नहीं। तो ये जो इनसिक्योरिटी है इसने कितना डिवाइड किया है असम को?
डिवाइड तो किया है ये, and then as a as a human being I don't support detention centers. आप you try to find out more human ways to deal with it. मेरे मेरे हिसाब से एक मानवीय दृष्टि से इस मसले का हल होना चाहिए।
अगस्त महीने के बारे में इंडियन जर्नलिज्म रिव्यू ने एक बहुत अहम खोजबीन की। वे सामने लेकर आए कि किस तरह से देश के जो सात प्रमुख अंग्रेजी अखबार हैं उनमें कौन लोग छपे, किनके विचारों को प्रमुखता दी गई, किन लोगों के एडिट पेज पर, ओपेड पेज पर लेख छपे, किस विचारधारा को प्रचारित प्रसारित इन अखबारों ने किया। आइए देखते हैं ये जो अखबार हैं इनके नाम: the Times of India, Hindustan Times, Hindu, Indian Express, Telegraph, Deccan Herald, the New Indian Express. इन अखबारों में सिर्फ अगस्त के महीने पर अगर हम बात करें तो जो 63 पॉलिटिकल बाईलाइंस थीं, 63, उनमें से आप पाएंगे कि अधिकांश मोदी के पक्ष में, बीजेपी के पक्ष में, केंद्र सरकार के पक्ष में ये खबरें थीं, लेख थे जिसमें अमित शाह, रविशंकर प्रसाद, राम माधव, कपिल सिब्बल और बाकी और लोगों के भी थे। आइए थोड़ा सा लेते हैं ब्यौरा इस अहम रिव्यू का। यह पूरा महीना नरेंद्र मोदी सरकार द्वारा मिशन कश्मीर, इन्वर्टेड कॉमास में अगर आप देखें इसको, मिशन कश्मीर में किस तरह से इन अखबारों ने प्रचारित प्रसारित किया, इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जो खबरें आई वो नेताओं की थी, अर्थशास्त्रियों की थी, ब्यूरोक्रेट्स की थी, जो कॉलम लिखते हैं उनकी थी, जो पत्रकार हैं उनकी थी। इनमें से जो 63 पीसेस छपे, 63 आर्टिकल्स छपे, उसमें से 49, जी हाँ 49 भाजपा की बाईलाइन या तकरीबन भाजपा की बाईलाइन के आसपास के लेख थे और इसमें अधिकांश जो बड़े नाम वह इंडियन एक्सप्रेस और टाइम्स ऑफ इंडिया में छपे। बाकी की अगर हम बात करें तो 10 कांग्रेस या कांग्रेस समर्थित विचारधारा वाले लोगों को जगह मिली। आपके पक्ष में एक, जनता दल के पक्ष में एक, वाईएसआर जो कांग्रेस है उसके पक्ष में एक और यशवंत सिन्हा का एक लेख था। सबसे ज़्यादा तवज्जो राम माधव को मिली, जो कि भाजपा के जनरल सेक्रेटरी हैं, और वह किस तरह से नॉर्थ ईस्ट से लेके कश्मीर में जो भाजपा की पॉलिटिक्स है इसके बारे में वो बात करते रहे। जैसा हमने पहले बताया, होम मिनिस्टर अमित शाह का लेख छपा, जिसमें उन्होंने बहुत ही मज़ेदार ढंग से टाइम्स ऑफ इंडिया के अंदर पूरा प्रचार प्रसार अपनी सरकार का किया। इंडियन एक्सप्रेस ने इस पूरी जो एक महीने की प्रक्रिया रही, एक महीने की जो आप कहिए रेस लगी, होड़ लगी, उसमें बाजी मारी। उसमें 32 लेख छपे थे, जिसमें कि 17 के 17 सीधे सीधे भाजपा या राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस के लोगों के लेख थे। इंडियन जर्नलिज्म रिव्यू की यह जो विवेचना है, यह जो एनालिसिस है, ये बहुत ज़रूरी इसलिए है क्योंकि इससे पता चलता है कि किस तरह से लोगों के दिमाग तक कब्जा किया जा रहा है। यहाँ हम टीवी चैनलों की बात ही नहीं कर रहे हैं, क्योंकि टीवी चैनल देश भर में जिस तरह से एक तरफा प्रचार कर रहे हैं, जहां पर विपक्ष तकरीबन नदारत है, वहां पर तो तकरीबन कब्जा है, लेकिन जो अखबार घर घर में पहुंच रहे हैं वहां पर भी ऐसे अखबार जिन्हें काफ़ी कुछ कई बार एक ऐसा सेक्शन पढ़ता समझता है और मानता है कि वहां कुछ और ढंग की खबरें भी आएंगी, वे अखबार ख़ास तौर से भाजपा और आरएसएस की जो विचारधारा है इसके प्रचार प्रसार के पूरे मिशन को आगे बढ़ा रहे हैं। खोज खबर के इस एपिसोड में बस इतना ही। बना रहेगा हमारा आपका साथ, सच का साथ, सच्ची खबरों का साथ। बहुत ज़रूरी है आज के इस दौर में बनाए रखना, क्योंकि लोकतंत्र की जो रीढ़ है, लोकतंत्र का जो मूल है, वह विपक्ष में उठी हुई आवाज़ है। वह सच के पक्ष में उठा हुआ एक छोटा ही सा सही लेकिन ज़रूरी स्वर है। Newsclick को देखते रहिए, खोज खबर को देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। बना रहेगा हमारा आपका साथ। फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। शुक्रिया।